जानिये हर सच की कहानी, दिलेश ठक करनी जुबाई, आपकी अपनी नेशनल यूज इंडिया प्रण। जिसके कारणी नेशनल लेवल पर यह प्रण। जो विरुद्य व्यक्ति है, जो चल फिर नहीं सकते, उनको कोई सामान लाना है, तो इस चीज़ के लिए हम लोग ने बनाई है डिलीविर रोबर्ट। इसे हमें इसको कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं है, यह खुद ही जाएगा, सामान ले लेगे हम लोग और वापिस भी आ सकता है, इससे टाइम बहुत बचेगा, और यह प्रोजेक्ट तो हमारा नेशनल लेवल पर भी सिलेक्ट हुआ है, हम लोग को इसमें सरकार की तरफ से 10,000 राशी भी मिलिए, एक विज्ञान का सिक्षा को पिछले साथ साल से गुरूकुल में, तो मैं यहाँ पर आपको पूरी इमानदारी के साथ बता सकता हूं कि बहुतिक सिक्षा में भी गुरूकुल सभी जगों पर नंबर वान है, कर दो कि जगों पर नंगर ऑने तरहने गार्या को पर ना, युख भी जगों नहीं को पर दीचे कि अनगरूकुल सब्सक्रारी करें, तो मतल़रू को पर नियुक्त करेंदें? करता है, करता है करता है, या है करता है... कर दो कर दो नमस्कार मेरा नाम बाटी विक्रम सिंग है मैं गुरुकुल में पिछले साथ साल से विज्ञान पढ़ाता हूँ विज्ञान में मैं फिजिक्स लेता हूँ और हमारे साथ मोरडिया मिताली मैं मैं जो केमेस्ट्री और बायोलोजी संबालते हैं गुरुकुल के अंदर साइंस के अंदर किस तरह से पढ़ाई करवाई जाती है वो जब आप मेम से बात करोगे मुझसे बात करोगे तब आपको अच्छे से पता चलेगा कि गुरुकुल के अंदर विज्ञान को किस तरह से महत्वधी आ जाता है तो आप मेम से बात कर सकते। पता है कि साइन्स के अंदर कंसेप्ट आते हैं और वो सिध्धान के आधार पर होते हैं तो यदि हम उसको डायरेक्ट बता देंगे तो बच्चों को समझ में नहीं आता है वह मैस तो है नहीं कि बाड़ के ऊपर हमने दो प्लस दो चार कर दिया और हो गया तो साइन्स के Canadians में प्रेक्टीकल रहते हैं वह सभी प्रेक्टिकल में करवाए जाते हैं जिसके कारण कि बच्चों की जो सब्दो के प्रती और उनके अर्थ हैं उनको वास्तविक रूप में लिवल तक सिलेक्ट हुए और उसके साथ ही साथ इंस्पाइड एवर्ड के अंदर भी हमारे बच्चों ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया है जिसके कारण उन्हें वहाँ पर 10,000, 20,000, 30,000 रुपे तक रासी प्राप्त होई है तो इस तरह से आप यदि हमारे गुरुकुल तो गुरुकुल के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा दूसरे कहीं पर नहीं देखने को मिलेगा कि आध्यात्मिक सिख्षा का तो पूनत और लाब यहां पर प्राप्त होता है बच्चों को उसके अंदर तो कोई कम ही नहीं है बच्चे सुबह 6 बजे उठते हैं सुबह 6 बजे उठके बच्चे संध्या करते हैं प्राणायम करते हैं आसन करते हैं माला करते हैं ऐसा आपको कहा देखने को मिलेगा कि बच्चा सुबह उठके ये सब कर रहा है आज के समय में बाहर के दुनिया में आप देखो कि तो बच्चा मोबाइल यूस करता है यहां पर तो विध्यार्थी एक दूसरे से बात करते हैं, एक दूसरे से आत्मिय सब्मन्द रखते हैं और गुरुदेव का ज्यान, ब्रह्म ज्यानी गुरुदेव का ज्यान उन्हें मिलता है, इसलिए उनकी बुद्धी के अंदर निखा रहाता है, उनके अंदर विवेक जाग रहेते हो कि भौतिक शिक्षा में भी गुरुकुल सभी जगों पर नंबर वन है तो आप यदी हमारे बच्चों से प्रत्यक्षम की प्रमांद नह्त। कर रहे हैं आप हमारे बच्चों से बात करके जान सकते हैं कि मेरा नाम आज किया सो रहा है मैं छटी करक्षा में पढ़ता हूं सर अम लोगों ने इट एक्षेंजर ट्यूब प्रोजेक्ट बनाया है सर मैं जाजा मोल होटेल वैसी सब जगह पर जाता हूं तो उधर मैं देखता हूं कि ऐसी कावफियक ज्यादा हो रहा है उस प्रमान पे अपना वातारंन ज्याद्या प्रधुषिक हो आ तो मैं अ Ξсть kommt बनाया हूं जैसिका उपयोकम और वातारंन प्रधुषिक भी ना और जमिन के उपर का तो ज्यादा होता है जमिन के निचे के का मोथा है उसी परमार पर के अंदे बति Central लगी यह सेट पर यहां म å क्लोग ने वह सब्दों अवार को वो खीचता आए और जब जमीन के अंदेर डाखल करता है तब जमीन का तेम्परेचर कम होने से वह गर्मी का सोसन कर लता है वैसे गर्मी का सोसन होने पर दूसरी शाट से अवाग ठंडी हो जाती है वैसे हम लोग घर घरों में ऐसा करें तो फिर वातावान का प्रदूशन ज आधार पर है कि अभी के समय में आप जानते एसी का यूस बढ़ता ही जा रहा है और जितना ज्यादा एसी का यूस बढ़ेगा उतना ज्यादा ग्लोबल टेंपरेचर बढ़ेगा एन्वार्मेंट एफेक्ट होगा हमारे बच्चों ने यह सोचा कि क्यो ना हम ऐसा करें कि लिए कोई ऐसा काम किया जाए कि लोगों को ठंडी अवा भी मिलें और साथ में एसी का यूस बीना करना पड़े और इन्होंने जाना कि प्रित्वी का नीचे का जो तापमान है जैसे आप चार मीटर के नीचे चले जाओ तो पूरे साल वो कॉंस्टन रहता है बाहर की हवा को भी ठंडी करके जमीन के द्वारा जमीन के नीचे ठंडी करकर लोगों के घर में ठंडी हवा पहुचा सकते है बिना किसी अतिरिक्त खर्च के तो यह बहुत बड़ा इन्नोवेशन किया यह इनका क्या बोलते है साइंस फेर के अंदर सिलेक्ट हुआ है और साथी के बारे में यह आप इन से जानेंगे तो यह आपको बताएंगे कि किस तरह से वर करता है अर्यम मेरे नम बलगा मड़े दिवान से मैं भरुष का रहने वाला हूं मैं एक अक्षा नौवी में पढ़ता हूं मेरे प्रोजेक्ट करना में स्मार्ट विल्चर जो जो भी दिव इसके लिए प्रोजेक्ट बनाया गया बनाया और अब स्मार्ट विल्चर तो मिलती भी है लेकिन बहुत में मिलती है तो गरीब लोग उसको खरीद नहीं सकती है इसके लिए कम से कम बजेट में बन पाए और कम से कम कम से कम और ज्यादा से ज्यादा गरीब लोग खरीद ल और सबने सबसे पहले साइकल का हंडल लिया और उसको थोड़ा छोटा पर देंड़ इसके लिए थोड़ा लंबा पाइप के लिया और नीचे फ्रेम बनाया मोटर मोटर एक्सलेटर और हमोटर से पूरा अटेश्मेंट तैयर करके सिर्फ फक्त फक्त पांच मिनिट के अंदर पूरा स्मार्ट विल्चे तैयर हो जाता है देखो आप जानते हो कि 2019 में जो सरकार की सिक्षा नीती है तो सरकार क्या चाहती है कि हमारे यहां से ऐसे बच्चे ना निकले कि जो सिर्फ पुस्तक का ग्यान हो पर वेवारिक ग्यान ना हो तो हमारे यहां तो वर्ट सोप भी है जिसके अंदर विद्यर्थी खुद जाकर सर को आइडिया बताते हैं सर उसके ऊपर उनको गाइडेंस देथे कि आपको ये किस तरह से करना चीए तो बच्चे अपने हिसाब से उसे करते हैं सीकते हैं गल्ती भी करते हैं और उसके बा सथार एंड्र वर्क बोलो वह बहुत बड़ा है तो उन लोगों को यदि कम पैसों के अंदर अपनी समार्ट करना हो मानों उनके पास पहले से मौझूद भी उन्हें वह बेचनी ना हो उसी को समार्ट करना हो कम पैसों में तो वह कहा जाएंगे सभी को तो यह नहीं पोशा सकता है कि वह साट अजार सितर अजार असी अजार रुपे की इलेक्ट्रीक विलचेर खरीद है तो हमारे बच्चों ने इसके ओपर दिमाग लगाया और एक अटेच्मेंट तैयार कि ऐसा अटेच्मेंट कि जिसे सिर्फ आप अपनी न प्रोजेक्ट भी इसे साइंस फेर के अंदर काफी पसंद किया गिया इसे भी इंस्पायर एवोड के अंदर सिलेक किया गया था तो यह हमारे गुरुकुल के बच्चों का इन्नोवेशन है अमारे एक तीसरे विद्धियार्ती भी है इन्होंने स्मार्ट डिलिवरी रोबो है तो ऐसे के लिए और जो विरुद्य व्यक्ति है जो चल फिर नहीं सकते उनको को सामान लाना है तो इस चीज के लिए हम लोग ने बनाई है डिलिवरी रोबोट अभी के लिए तो हम इसे छोटे बेस पर यूज करें लेकिन अगर आगे जाके हम लोग इसमें और चीज आ फिझाना परते हैं वह नहीं जाना पड़ेगा लोगों करें काफी बचा सकते हैं और यह प्राजेक्ट को हमने अगरे थीरे गरीं हम लोग इसमें और नहीं सीखा हम वर्प बनाए और हमारी जो वर्क्षोपे उसमें हम लोग सीधारी केक बना सकते से सांग होता है।штdf спрос drama रखी और से हमें की कई सम्कित बनाते उसमें क्या बेस होता है mechanical क्या होता है उसमें वो सब आप ने चेंग एप मैं काफी कुछ चीज और अभी हम लोग 매ं देखें तो हमारे गुरुकुल में हमें काफी चारी चीज में साइन्स फेर में आगे लिए आ जा सकता है हम लोग को आगे भेज़ते और ये प्रोजेक्ट तो हमारा नेशनल लेवल पर भी सिलेक्ट हुआ है हम लोग को इसमें सरकार की तरफ से 10,000 राशी भी मिलिए और हमारे गुरुकुल में ऐसा नहीं है किसी फ्रट्टा मार के सब चीज सीखाई जाती है उसको समझा के उसमें क्या है उसका सार क्या है वो सब सीखा के हमको बताया जाता है देखो विज्ञान आज के समय का सबसे बड़ा हाथियार है और इसे कोई नकार नहीं सकता आप देख सकते हैं कि AI टेकनोलोजी है वो किस तर पर एक्चुली यहाँ पर यह प्रोजेक्ट रखा नहीं है हमारे विद्यार्दियों ने AI के उपर भी एक प्रोजेक्ट तैयार किया था AI चेट जीपिती के उपर प्रोजेक्ट बने है और वो प्रोजेक्ट भी हमारा साइण स्पैर के अंदर सिलेक्ट हुआ था तो हमारे जो बच्चे हैं वो जानते हैं कि कि किस तर और अध्यात्म और विज्ञान ये दोनों एक साथ चलते हैं, ये दोनों एक ही गाड़ी के दो पई है, दोनों का साथ चलना बहुत ही जरूरी है, तो हमारे जो विद्यार्थी है, वो सिर्फ रट्टा मार की सिक्षा नहीं लेते हैं, और वो लेना भी नहीं चाते हैं, क्योंकि गुरुकुल का जो विजन है और जो मिसन है, वो एक ही है, कि हमारा बच्चा किसी भी एक भी फिल्ड में कच्चा नहीं रहना चीए, सरवांगिन विकास यही गुरुकुल का मुल मंत्र है, तो गुरुकुल के अंदर विध्यार्थी, कॉम्पूटर के अंदर अभी आपने देखा कि विध्यार्थी ने ब अबला बजाना हो, संगीत हो, गीद गाना हो, कुछ भी, X, Y, Z, साथ-साथ में खेलने के अंदर अभी आगे जाओगे तो जानोगे कि हमारे गुरुकुल के विध्यार्थियों ने खेल के अंदर भी बहुत अच्छी मेंट प्राप्त किये इसी एर में, तो प्रतिक अब जाना से ये गुरुकुल पुरे भारत में चल रहे है, तो हमारे गुरुदेव की यही मूल मंतर है, कि कोई भी ऐसा आपके अंदर का ऐसा कौशल्य नहीं है, जो आपके मन की सांती के अंदर से ना उद्वा होता हो, यदि आपका मन सांत है, यदि आपका मन एकाग रह करना मतलब हमारे विद्ध्यारतियों के अंदर पहले तो हम ऐसे बीच बोते हैं कि उनका चरित्र निर्मानों, क्योंकि यदि चरित्र नहीं है, तो कुछ भी नहीं है, तो हमारे विद्ध्यारतियों के अंदर धहर्य, क्षमा, प्रसनता, सांती, करुना, ऐसे अच्छे पहले अपने अंदर के जो दुर्गुण है उनको अटा कर अच्छे गुणों का विकास और उसके बाद बहार की जो सिक्षा है उसको पून रूप से सार्थक करना उसे पून रूप से चरीताल्थ करना इस तरह से हमारे गुरुकुर्ड का सिस्टम वर्क करता है जानिए हर सच की कहानी दिलेश ठक कर भी जुबाई आपकी अपनी नेशनल व्यूज इंडिया प्रॉट